2010 के आसपास पूरे देश में ट्रक ड्राइवरों की मौत के खबरें आने लगी। ये सारी घटनाएं देश के अलग अलग राज्यों में हो रही थी, इसलिए पहले तो किसी को कुछ समझ नहीं आया। लेकिन जब एक ही अंदाज में एक ही पेशे से कई लोग मारे जाने लगे तो पुलिस ने इन मर्डर मिस्ट्रीज को जोड़ना शुरू किया। उस दौरान मर्डर में जितनी भी वारदातें हुई उन सभी वारदातों में कत्ल का एक ही तरीका था। लेकिन 2018 में पुलिस ने एक ट्रक ड्राइवर की हत्या के सिलसिले में एक शख्स को गिरफ्तार किया। इस शख्स का नाम था जयकरण। पुलिस के हाथ कुछ सुराग लगे थे, जिसके बाद जयकरण को गिरफ्तार किया गया था। पुलिस पूछताछ में जयकरण ने मंडीदीप के दर्जी का नाम लिया। करीब 10 साल तक ये दर्जी देश भर में लोगों का एक के बाद एक कत्ल करता रहा और कभी पुलिस के हत्थे नहीं चढ़ा। बताया जाता है कि उसका व्यवहार लोगों के साथ इतना अच्छा था कि कोई भी ये सोच नहीं सकता कि जो दिन भर इतना अच्छा इंसान हो वो रात होते ही राक्षस कैसे बन सकता है। नमस्कार, Crime Patrol देख रहे हैं आप और मैं आकाश देशवाल। उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे और आप हमारी जो स्टोरी को प्यार दे रहे हैं वो आप देते रहिए और हम भी ऐसी दिलचस्प स्टोरी आपके लिए लाते रहेंगे। और आज जो स्टोरी है वो एक ऐसे सीरियल किलर की है कि उसकी कहानी सुनने के बाद हर कोई हैरत में रहता है कि ऐसा भी हो सकता है। ये कहानी है मध्य प्रदेश के एक दर्जी Adesh Kamra की, जो मंडीदीप का रहने वाला था। वहीं इसकी एक छोटी सी टेलर की दुकान थी। हालांकि ये कपड़े बहुत अच्छे सिलता था, दूर दूर से लोग इसके पास आते थे कपड़े सिलवाने के लिए और लोग बाग जो इसके पास कपड़े सिलवाने आते थे वो इसके बारे में बताते थे कि बहुत ही मिलनसार आदमी है और सबसे अच्छे से बात करता है। लेकिन अब ऐसे आदमी के बारे में अगर कुछ चीज़ें पता लगती हैं कि ऐसा रात में क्या होता था कि ये हैवान बन जाता था, इतना मिलनसार आदमी था और रात में लोगों को मारता था, तो शायद यकीन करना थोड़ा मुश्किल होगा। अब लगातार 10 वर्षों तक ये देश के अलग अलग राज्यों में लोगों को मारता रहा और करीब 33 लोगों को जब इसने मौत के घाट उतार दिया तो इसके बारे में पता चलता है और जो जो चीज़ें इसके केस में पता लगती हैं वो सब हैरान करने वाली थी। 2010 से 2018 तक अब ट्रक ड्राइवरों की हत्या का सिलसिला लगातार जारी था। पुलिस इस गुत्थी को सुलझाने की लगातार कोशिश भी कर रही थी, लेकिन जो 2018 में ट्रक ड्राइवर की हत्या का केस जब पुलिस ने संपूर्ण तरीके से इसका संज्ञान लिया तो पुलिस को एक लीड मिली। अब पुलिस उस लीड की तहकीकात करते करते आगे गई और उन्होंने एक शख्स को गिरफ्तार किया, जयकरण।
अब जब पुलिस ने जयकरण से पूछताछ की तो उसने मंडदीप के रहने वाले इस दर्जी adesh kamra का नाम लिया। अब जयकरण को पुलिस ने दबोच ही रखा था, तो इसकी सूचना आदेश को मिलती है और आदेश मंडदीप से अपना मकान खाली करके सुल्तानपुर चला जाता है। वैसे जो adesh kamra है उसका ओरिजिन सुल्तानपुर ही था, तो वो अपना गांव में जाकर वहां अपना रहन सहन शुरू करता है। अब जैसे ही पुलिस को पता लगता है कि adesh kamra सुल्तानपुर चला गया है, तो मध्य प्रदेश से पुलिस की एक टीम उत्तर प्रदेश जाती है और वो adesh kamra को गिरफ्तार करती है। अब पूछताछ का नंबर था adesh kamra का, तो adesh kamra पुलिस के सामने बहुत सी चीज़ें उगलता है, अपने तरीके बताता है, जिसमें वो बताता है कि वो कैसे पहले ट्रक ड्राइवरों को शराब का झांसा देकर अपने पास बुलाता था, उनसे दोस्ती करता था और फिर उसके बाद उनकी शराब में जहर, या तो जहर मिला देता था या फिर रस्सी से गला घोटकर हत्या कर देता था। इसके बाद उस शव के कपड़े बदले जाते और मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान ऐसे ऐसी जगह अलग अलग उन शवों को फेंक दिया जाता था, जिससे पुलिस को गुमराह करने में उनको आसानी रहे कि ये सब कहाँ से आए हैं, ये इसका पता ना लगे। अब उस दौर में ना तो हाईवे पर ऐसे सीसीटीवी होते थे कि ये सारी चीज़ें सीसीटीवी में रिकॉर्ड हो जाए और सामने वाले को या हत्यारे को पकड़ने में आसानी हो, तो पुलिस के सामने बहुत सारी उलझनें थी। और उसने ये भी बताया कि ज़्यादातर शवों को वो नदी या किसी नहर में फेंक देते थे ताकि उसका शव ना मिले और उसे मछली या मगरमच्छ जो भी जंतु हो वो उसे खा जाए। अधिकारियों के अनुसार adesh kamra को कोई पछतावा नहीं था जो भी उसने हत्याएं की, और यहाँ तक कि हत्या से पहले उसके जो छोटी छोटी जानकारियाँ थी वो सब कुछ उसके याद थी। यानी कि जितने भी लोगों को उसने मारा था, उनको मारने से पहले उसने क्या खाया था, वो कहाँ गए थे, क्या उसने कपड़े पहने थे, किस तरीके से उसको मारा गया, सब कुछ सारी डिटेल उसके याद थी। यहाँ तक कि उसे ये भी याद था कि जिस हथियार से ड्राइवर को मारा गया है वो कौन सी जगह थी उसके शरीर पे, और जिस जगह को वो बताता था तो पोस्टमार्टम में भी वही जगह आती थी। अब ये सब सुनकर पुलिस वाले भी हैरान थे कि ऐसा आखिर है क्या, क्या दिमाग है कि जो भी चीज़ें वो बता रहा है वो बिल्कुल सटीक हैं और इतनी सारी हत्याओं की जानकारी इसको बिल्कुल याद है। इसने पूरे देश में अपना एक गैंग बना रखा था जो इसे ड्राइवर्स के इंफॉर्मेशन देता था, और जयकरण इस गैंग का मेन आदमी था जो ड्राइवर्स को अपने झांसे में देता था। अब इस हत्या के बारे में जब इसे खामरा से पूछताछ की गई तो उसने बताया कि वो ट्रक ड्राइवर्स की ज़िंदगी को आसान कर रहा था, मतलब उसे उनकी हत्याओं का पछतावा नहीं है। उसका कहना था कि मैं इन लोगों को इसलिए मार रहा हूँ क्योंकि इनका जीवन कठिन होता है और इनकी ये हत्या नहीं है, मैं इन्हें मुक्ति के रास्ते भेज रहा हूँ। अब कुछ ऐसी भी जानकारी सामने आई थी जो इसने पुलिस को बताया कि ये इस अपने पूरे गैंग को कोड वर्ड के साथ ऑपरेट करता था और कुछ ऐसे भी लोग थे इसके गैंग में जो ट्रक हैं उनके पार्ट्स खरीदते, पूरे ट्रक को खरीदते और ये उससे पैसा कमाते थे। अब जब जयकरण किसी ड्राइवर को अपने झांसे में लेता था तो वो खामरा को फ़ोन करके बोलता कि भाई साहब कुछ मीठा तो खिला दो। अब ये भाई साहब कुछ मीठा तो खिला दो, ये वो कोड वर्ड होता था जिसको सुनते ही adesh kamra उसके दिमाग में ये संदेश जाता था कि अब किसी की हत्या करनी है। और ये इसी कोड वर्ड के ज़रिए पूरे देश में जो इसने अपना गैंग बना रखा था, पूरे नेटवर्क में ये बात किया करते थे। अब ये सारे कबूलनामे 33 लोगों की हत्या समेत उसने पुलिस की पूछताछ में किए, जिसके बाद इस पर केस चला और इसे सजा हुई और अब ये भोपाल सेंट्रल जेल में अपनी सज़ा काट रहा है। हालांकि ये भी बताया गया अभी कि जेल में बहुत सौम्य नज़र आता है और भक्ति में ही अपना ध्यान लगाए रखता है। लेकिन एक कहावत है कि एक चेहरे के पीछे कई कई चेहरे होते हैं और ये राक्षस दर्जी इस कहावत का जीता जागता उदाहरण है, जो दिन में लोगों के बीच सौम्य और उनसे मिलनसार रहकर बात करता और रात में एक हैवान बन जाता था। हालांकि कुछ रिपोर्ट्स या किसी को ये भी बताता है कि इसके पिता ने इस पर बचपन में बहुत सारे जुल्म किए थे, जिस वजह से हिंसक हो गया। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो आज भी दिमाग में घूमती हैं। जब आप ऐसे केस को पढ़ते हैं तो ज़रा आप खुद सोचिए कि आप जिस व्यक्ति के साथ 10-12 साल से लगातार रह रहे हैं, उससे मिलते हैं, बात करते हैं और फिर अचानक आपको पता लगे कि वो एक serial killer है। अब जो चीज़ सोचने में ही इतनी भयावह लगती है तो ज़रा सोचिए उन लोगों पर क्या बीती होगी, उन लोगों का क्या एहसास होगा जिन्होंने ये बताया बाद में कि ये व्यक्ति ऐसा काम कर सकता है, या जो उसके दोस्त रहे होंगे, जो उससे रोज़ मिलते होंगे, वो किस स्थिति में होंगे, इसका अंदाज़ा लगाना भी मुश्किल है। खैर, कहते हैं बुरे का अंत बुरा होता है और ये इसका भी अंत बुरा हुआ और अब ये अपनी सज़ा जेल में काट रहा है। तो आपको ये स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि ऐसी दिलचस्प स्टोरी आपको आपके फ़ोन पर मिलती रहे। अब मुझे और मेरे कैमरामैन हर्ष को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।